हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वनक्कम और जय हिंद दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं हूं आपका अपना DR NAVNEET KALRA। बहुत दुखद खबरें हैं चारों तरफ, लेकिन मैं उनमें से नहीं जाना चाहूँगा। मैं आज आपको कुछ बताने आया हूँ। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर हमें कैसे पता चलेगा हमें जो निमोनिया हुआ कि हम ठीक हो रहे हैं, हमें कैसे पता चलेगा? बहुत अच्छा सवाल है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा निमोनिया ठीक हो रहा है या हम ठीक हो रहे हैं। देखिए, जब निमोनिया होता है तो सिम्टम आते हैं, है ना, बुखार होता है, खांसी होती है, वीकनेस बहुत आ जाती है, ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है, और उसके साथ साथ आपके कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं, जैसे सीटी स्कैन आप कराते हो या एक्सरे कराते हो या सीआरपी कराते हो, तो उनमें भी चेंजेस आते हैं। तो अब यहीं पे मैं बताने जा रहा हूँ कि क्या टेस्टों की भी क्या प्रॉब्लम है। मैं जो नोट कर रहा हूँ पिछले दो तीन महीनों से टेस्टों में जो प्रॉब्लम मैं नोट कर रहा हूँ वो है सबसे बड़ा सीआरपी के साथ, क्योंकि मैंने इतने पेशेंट देखे हैं जहाँ पे निमोनिया, अच्छा खासा निमोनिया और सीआरपी नॉर्मल। बताइए, लोग कहते हैं खाली सीआरपी से आइडिया लग जाता है, मैं बोलूँगा कोई आइडिया नहीं लगता खाली सीआरपी कराने से आपके। और मैं फिर बोलूँगा जो हमारे मेडिकल कॉलेज में पढ़ाया जाता था, मैं 86 बैच का हूँ, link King George medical college Lucknow का, जहाँ पे बताया जाता था कि क्लिनिकल डायग्नोसिस पेशेंट के सिम्टम के आधार पे ही इलाज सबसे अच्छा होता है। आज भी वही बात ठीक है कि आप कैसे ठीक हो रहे हैं ये आपको खुद आपके सिम्टम बताएंगे, और सिर्फ एक टेस्ट साथ में। मैं किसी ब्लड टेस्ट के चक्कर में नहीं जाना पड़ जाता हूँ, मैं किसी बार बार सीटी स्कैन कराने के चक्कर में नहीं जाना चाहता हूँ, मैं बार बार एक्स, क्योंकि पेशेंट जो घर पे होते हैं उनके लिए आसान नहीं होता बार बार सीटी कराना, बार बार बाहर निकलना, एक्सरे कराने जाना, और बहुत सारी लैब मना भी कर देते हैं कि जी हम कोविड पेशेंट का टेस्ट नहीं करेंगे। तो मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा जिससे कि आपको खुद पता चल जाए कि आप ठीक हो रहे हो या नहीं हो रहे हो। जैसे कि मैंने बताया सिम्टम निमोनिया के, हाई ग्रेड फीवर, तेज़ बुखार आना, खांसी होना, छाती में दबाव होना और फीवर का ना उतरना, उसके बाद ऑक्सीजन का डाउन हो जाना, तो ये सारे सिम्टम हैं और कि आपको निमोनिया हो चुका है। जब फीवर 101, 102 टच करना शुरू कर जाए या फिर वह उतरे ही ना पाँच पाँच सात सात दिन तक, तो समझ जाइए निमोनिया हो चुका है, काफ़ी हद तक ये सच है। तो अब आपने दवाइयाँ शुरू कर दी, सपोज मैंने आपको स्टीरॉयड शुरू कर दिया, मैंने आपको एंटीबायोटिक शुरू कर दी, मैंने आपको ब्लड थिनर शुरू कर दिए। अब यही सवाल होता है कि लोग सबसे ज़्यादा पूछते हैं कि सर मुझे कैसे पता चलेगा, आप तो कह रहे हो कोई टेस्ट नहीं कराना। सर मैं टेस्ट करा के भी क्या करूँ? Uh, मैं वैसे मैं बोलता हूँ कि सीआरपी तीन तीन दिन बाद रिपीट कराते रहो, ये कराते रहो कर, लेकिन इन टेस्टों की बहुत लिमिटेशंस हैं, नंबर वन। नंबर टू, कई बार टेस्ट इतना धोखा देते हैं कि आप सोचते हो कि पेशेंट की सीआरपी नॉर्मल है, इसको कुछ नहीं होगा, और सीटी कराते तो मॉडरेट निमोनिया निकल आता है। तो ये बड़ी प्रॉब्लम्स है कि टेस्ट का कोरिलेशन आपस में कर पाना भी दिक्कत हुआ पड़ा है। पेशेंट को इतनी प्रॉब्लम है, सीटी नॉर्मल आ रहा है, सीटी आ रहा है तो स्कोर उसका बहुत कम आ रहा है, जबकि पेशेंट की ऑक्सीजन इतनी कम हुई पड़ी है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे टेस्टों के ऊपर विश्वास नहीं किया जा सकता। अगर किसी चीज़ पे विश्वास किया जा सकता है वो है आपकी डॉक्टर की क्लिनिकल सेंस, और पेशेंट को ये बता के चलें कि आप अपने सिम्टम पे नज़र बनाए रखें। अब आपका सीआरपी मान लो नॉर्मल है, लेकिन ऑक्सीजन आपकी 80 पहुंच गई है, तो सीआरपी क्या उखाड़ लेगा बताइए मुझे। पेशेंट की डेथ हो गई और सीआरपी 5 है तो क्या फ़ायदा।
तो कुल मिला के इन टेस्टों की वैल्यू है, लेकिन आप इन पे आँख बंद करके विश्वास नहीं कर सकते। अब आपको कैसे पता चलेगा, मैं बताता हूँ कि आप ठीक हो रहे नहीं हो रहे हो। अगर मान लो आपकी ऑक्सीजन 90 आ रही थी और ट्रीटमेंट देने के दो तीन दिन के बाद 92, 93 हो जाती है, 94 हो जा रही है, 95 आ रही है, धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, तो समझिए आप ठीक हो रहे हैं। आपका फीवर उतर गया, कम होता जा रहा है, आप समझिए ठीक हो रहे हैं। आपकी खांसी भी धीरे धीरे कम हो गई, आप समझिए ठीक हो रहे हैं। तो ये सब चीज़ें अपने आप पता चलते हैं कि हाँ ये पेशेंट ठीक हो रहा है। ऑक्सीजन का मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ऑक्सीजन लेटने में, सीधा लेटने में कम आती है, नंबर वन, तिरछा लेटने में या उल्टा लेटने में ज़्यादा आती है, बैठने में भी थोड़ी ज़्यादा आती है, लेकिन लेटने में, सीधा लेटने में कम हो जाती है। तो और ऑक्सीजन अगर चेक करनी है तो राइट मिडिल फिंगर में चेक करें, राइट मिडिल फिंगर, ठीक है, राइट मिडिल फिंगर, ये आपको लेफ्ट नज़र आ रही होगी, मैं इधर से दिखाता हूँ, राइट मिडिल फिंगर, बीच वाली उंगली, ये सबसे सही बताती है क्योंकि एनाटॉमिकली जो ब्लड सप्लाई होती है सबसे अच्छी इसी उंगली में होती है। तो राइट मिडिल फिंगर में चेक करें, जब पल्स ऑक्सीमीटर लगाएं तो उसको एक मिनट तक लगा रहने दें, तब देखें। <clears throat> अगर आपका पल्स ऑक्सीमीटर बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन दिखा रहा है, साठ परसेंट, फिर सत्तर, फिर नब्बे, फिर पचानवे, तो इसका मतलब आपका पल्स ऑक्सीमीटर ख़राब है। कैसे पता चलेगा आपका पल्स ऑक्सीमीटर ठीक है? आप अपने घर वालों का सबका देखें, अगर सबका ही एक जैसा दिखा रहा है ninety eight, ninety eight, ninety eight, ninety eight, तो इसका मतलब पल्स ऑक्सीमीटर ख़राब हो सकता है। तो अगर बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन एक पल्स ऑक्सीमीटर दिखाता है तो वो भी ख़राब हो सकता है कि सीधा साठ आ गया, फिर सत्तर आ गया, फिर अस्सी आ गया, फिर नब्बे हो गया, फिर सौ हो गया, तो ये भी गलत है। तो अब पल्स ऑक्सीमीटर जो मिल रहे हैं वही मिल रहे हैं, अब हम इसमें भी कोई ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते। कुल मिला के आपके सिम्टम ही बताते हैं कि आप ठीक हो रहे हो नहीं हो रहे हो, और मैं सिर्फ क्लिनिकल सेंस से, दिमाग से ही जज करता हूँ पेशेंट को कि ये ठीक हो रहा है या नहीं हो रहा है। मैं टेस्टों पे ज़्यादा विश्वास अब नहीं करता हूँ। शुरू में तो मैं बोलता था कि सारे टेस्ट कराओ, अब पेशेंट कहते हैं कि सर हम ठीक हो रहे हैं तो अब रिपीट कराएँ टेस्ट, मैं बोलता हूँ भाई आपकी इच्छा है। लेकिन हाँ, जो सीरियस पेशेंट हैं जिनको निमोनिया हो गया है, उनमें जो एडमिट पेशेंट हैं उनमें हम सीरियल वाइज एक्सरे कराते रहते हैं, हर दो तीन दिन के बाद देखते रहते हैं कि पेशेंट सी, क्योंकि वो पेशेंट जो हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं बहुत ज़्यादा सीरियस होते हैं। जो बहुत सारे सीरियस पेशेंट होते हैं उनमें एक्सरे सीटी तो हम बार बार नहीं करा सकते, तो एक्सरे से पता चलता रहता है और पेशेंट के सिम्टम ऑक्सीजन से भी पता चलता रहता है, ठीक है। तो सीआरपी की वैल्यू है, लेकिन कई बार धोखा दे जाती है, तो <laughs> धोखा तो इस समय वक्त ने दे दिया, क्या बोलूँ, वक्त ने इतना बड़ा धोखा दिया है कि समझ में किसी को कुछ आ नहीं रहा। हर पल एक न्यूज़ आती है कि वो चला गया, ये चला गया, उधर से वो, इधर नज़र घुमाओ तो इसको कोविड, उधर नज़र घुमाओ तो इसको कोविड। मुझे लगता है कि इस समय तो इस बार कोई विरला ही बचेगा जिसको कोविड ना हो। बहुत लकी लोग होंगे जिनको कोविड ना हो, और सबसे लकी वो हैं जिनको कोविड हुआ और कुछ भी नहीं हुआ, बच गए। सबसे लकी वो लोग हैं क्योंकि उनमें थोड़ी बहुत इम्यूनिटी भी बन जाएगी। तो थैंक यू वेरी मच. तो फिर बोलूँगा, आपके सिम्टम ही आपके सबसे बड़े मार्गदर्शक करते हैं, उन्हीं से पता चलता है कि आप ठीक हो रहे हैं नहीं हो रहे हो। और ठीक होने के लिए ट्रीटमेंट में सिर्फ तीन ही चीज़ें हैं, antibiotic, steroid plus blood thinner. लेकिन अपने डॉक्टर से पूछ के लें। अगर आपको मेरा वीडियो देखना है टेलीग्राम पे मेरा नंबर सेव करें, टेलीग्राम पे जाएँ और वहाँ पे देखें, वहाँ पे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। आप अपना ट्रीटमेंट शायद अपने आप शुरू कर पाएँ, लेकिन फिर बोलूँगा अपने डॉक्टर से पूछ के करें, ठीक है। थैंक यू वेरी मच. आपका अपना डॉक्टर नवनीत कालरा। बाय।